दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर मध्य प्रदेश के अंतर्गत जो प्राइवेट छात्र हैं, जो ग्रेजुएशन एवं पोस्ट ग्रेजुएशन वाले जो प्राइवेट छात्र हैं, उन सभी के यहाँ पे एग्ज़ाम फॉर्म भरने की डेट यहाँ पे आ चुकी थी, जिसकी इन्फॉर्मेशन हमने आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताई थी कि आपको कब से कब तक जो है अपना फॉर्म जमा करना है। इसके बाद यहाँ पे एक नोटिफिकेशन और आ चुका है। प्राइवेट बीए बीकॉम वाले जो फर्स्ट ईयर, सेकंड ईयर और थर्ड ईयर वाले छात्र हैं, जिन्हें नवंबर 2020 में पूरक परीक्षा देनी थी और उनका जो रिजल्ट है वो 2020 में सप्लीमेंट्री जो है उनको आई थी, तो वो अब अपना जो है एग्ज़ाम फॉर्म भर सकते हैं और साथ ही उनकी एग्ज़ाम डेट भी यहाँ पे आ चुकी है। तो जो छात्र सत्र 2020 में जो है यहाँ पे हम पीडीएफ के माध्यम से आपको बताना चाहेंगे, रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर के अंतर्गत आप देख सकते हैं 16 जून 2021 को जानकारी प्रकाशित की गई है, जिसमें प्राइवेट स्नातक बीए बीए कॉम प्रथम, द्वितीय एवं तृतीय वर्ष के जो छात्र हैं, जो मई जून 2020 में परीक्षा में सम्मिलित हुए थे, लेकिन उन्हें जो है सप्लीमेंट्री आ चुकी थी, यानी एक विषय में वो फेल थे, तो उनके लिए यहाँ पे नवंबर 2020 में पूरक परीक्षा के लिए आवेदन करने थे, तो वो यहाँ पे नहीं हो पाए थे। तो यहाँ पे अब आपको जो है फॉर्म भरने की जो डेट है वो यहाँ पे बताई गई है कि आप कब से कब तक फॉर्म भर सकते हैं। तो यहाँ पे जो सप्लीमेंट्री वाले जो छात्र हैं, जिन्हें फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में सप्लीमेंट्री आई है, वो अठारह छः दो हज़ार इक्कीस यानी आज से इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस तक अपना जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और साथ ही आपका जो है यहाँ पे Time Table भी आ चुका है। अगर आप जो है पूरक परीक्षा का फॉर्म फिल कर देते हैं तो आपको जो है किस तारीख से आपके जो है एग्ज़ाम होंगे, तो यहाँ पे हम पूरी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे बीए बीकॉम प्रथम, द्वितीय, तृतीय वर्ष के जो एक विषय के जो छात्र हैं, जो एक विषय की जो फीस है यहाँ पे वो पंद्रह सौ तीस रुपये है। आपको पंद्रह सौ तीस रुपये पेमेंट करना होगा। इसके बाद जो है आपको फॉर्म की जो हार्ड कॉपी है वो आपको अपने नज़दीकी महाविद्यालय में जाकर जो है 24 जून 2021 तक आवश्यक रूप से जमा करनी होगी। इसके साथ साथ आपकी जो एग्ज़ाम डेट है वो क्या है और कैसे आपके पेपर होंगे, तो यहाँ पर रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जबलपुर के अंतर्गत जो है सोलह छः दो हज़ार इक्कीस को जानकारी प्रकाशित की गई है, जिसमें परीक्षा समय सारणी यहाँ पर बताई गई है। तो यहाँ पर सत्र मई जून 2020 के जो मुख्य परीक्षा थी उसमें सम्मिलित हुए थे, जो परीक्षार्थी सम्मिलित हुए थे और उन्हें ए टी के टी यानी सप्लीमेंट्री आई थी। तो ऐसे प्राइवेट स्नातक बी ए बी कॉम वाले प्रथम, द्वितीय, तृतीय वर्ष नवंबर 2020 के जो छात्र हैं, जिनका परिणाम असाइनमेंट अंकों के आधार पर जो है तैयार किया जाना है, तो उन्हें जो है असाइनमेंट बनाना होगा, तो वो किस डेट से आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि प्राइवेट स्नातक बी ए बी कॉम प्रथम, द्वितीय, तृतीय वर्ष के जो छात्र हैं वो सभी अपना अठारह छः दो हज़ार इक्कीस से इक्कीस छः दो हज़ार इक्कीस तक ऑनलाइन आवेदन करेंगे। चौबीस छः दो हज़ार इक्कीस तक वो अपनी जो है हार्ड कॉपी महाविद्यालय में जमा करेंगे और यहाँ पे जो है चौबीस छः दो हज़ार इक्कीस से चौबीस छः दो हज़ार इक्कीस से आपके जो है असाइनमेंट प्रश्न पत्रों को अपलोड जो है साइट पर अपलोड किए जाएंगे। इसके बाद जो है यहाँ पे चौबीस छः दो हज़ार इक्कीस को आप अपने क्वेश्चन पेपर लेंगे और दो, दो दिन में आपको जो है अपना उत्तर पुस्तिका लिखनी होगी या असाइनमेंट कॉपी लिखनी होगी और छब्बीस छः दो हज़ार इक्कीस को आप अपनी जो है परीक्षा केंद्र में जो है आपको अपना असाइनमेंट कॉपी आपको जमा करनी होगी। इसके बाद आपको जो है अगर हार्ड कॉपी आप जो अंक पोर्टल पर जो है दर्ज करने के लिए जो विश्वविद्यालय को जो तिथि दी जाएगी वो तीस छः दो हज़ार इक्कीस यानी तीस छः दो हज़ार इक्कीस के पहले जो है जो आपका महाविद्यालय है जहां आप कॉपी जमा करते हैं वो आपकी जो है अपलोडिंग नंबरों की जो अपडेटिंग है वो यहाँ पर करेंगे। तो यहाँ पर जो है आप प्राइवेट प्रथम द्वितीय एवं तृतीय वर्ष के जो पूरक छात्र हैं जिन्होंने 2020 में परीक्षा दी थी और जिन्हें सप्लीमेंट्री आई थी वो यहाँ पे अभी आवेदन कर सकते हैं, जो कि आज से स्टार्ट हो चुके हैं और 24 से 26 के बीच में उनको जो है अपना असाइनमेंट लिखना होगा और 26 तक आपको जमा करना होगा और 30 छः दो हज़ार इक्कीस तक आपका जो है यहाँ पे परिणाम बना दिया जाएगा और जैसे ही इसका रिजल्ट आता है उसकी जानकारी हम देंगे। अब फॉर्म आप कहाँ से भर सकते हैं तो हम यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे R D V V M P online dot G O V dot in की जो वेबसाइट है यहाँ से आप फॉर्म भर सकते हैं। इसकी लिंक भी हम आपको नीचे वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से डायरेक्ट ही पहुँच सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हम नीचे चलते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जामिनेशन एप्लीकेशन, यहाँ पे apply for supplementary exam private student. तो जो छात्रों को प्राइवेट छात्रों को सप्लीमेंट्री आई थी वो इस ऑप्शन पर जाकर जो है अपना फॉर्म खोल सकते हैं। यहाँ पे उन्हें ए टी के टी या सप्लीमेंट्री जो भी है लिखना होगा। यहाँ पे उन्हें नवंबर 20 सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे सेमेस्टर सेलेक्ट करना होगा। सेमेस्टर सेलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे अपना, तो यहाँ पे जब आप ईयर सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपको ध्यान देना होगा। अगर आप यहाँ पे सबसे पहले एनरोलमेंट नंबर डालने के बाद आप यहाँ पे एक बार मार्च 2021 में भी सर्च करके देख लें और इसके बाद आप जो है जून यहाँ पे 2021 में भी सर्च करके देख लें। हमारे पास कोई एनरोलमेंट नंबर नहीं है जिससे हम पूरी जानकारी आपको यहाँ पे फॉर्म खोल के बता सकें। इस टाइप से आप अपना फॉर्म यहाँ पे भर सकते हैं और अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करें, हम कमेंट के माध्यम से हेल्प करने का पूरा प्रयास करेंगे। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।